Hello friends, welcome to e learning classes. Friends, आज है 24 अगस्त 2020 और 24 अगस्त के जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं सारे क्वेश्चंस को डिस्कस करेंगे वीडियो में। इसकी पीडीएफ आपको टेलीग्राम से मिलेगी। टेलीग्राम का लिंक मैं वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल देता हूँ, वहाँ से जाकर पीडीएफ को देख लें। चैनल को सब्सक्राइब भी कर लो। चलो शुरुआत करते हैं आज के पहले क्वेश्चन से। क्वेश्चन नंबर पहला है आज का, हाल ही में ब्रिटेन के ब्रिस्टल में महात्मा गांधी के चश्मे की नीलामी कितने रुपए में हुई है? तो देखोगे अभी महात्मा गांधी के चश्मे की नीलामी की गई है और ये नीलामी हुई है ब्रिटेन के ब्रिस्टल में, और ये नीलामी कितने रुपए की हुई है? तो दोस्तों आंसर है इसका ए, दो करोड़ पचपन लाख रुपए। दो करोड़ पचपन लाख रुपए का बिका है महात्मा गांधी का चश्मा। देखोगे इसमें इंफॉर्मेशन क्या है पहले क्वेश्चन से रिलेटेड, जैसे कि इसमें लिखा हुआ है ब्रिटेन में दो करोड़ पचपन लाख रुपए की नीलामी हुआ महात्मा गांधी का चश्मा, अमेरिका क्लस्टर ने खरीदा। देखो ये भी इंपॉर्टेंट रहेगा इसमें कि ये खरीदा किसने है, अमेरिकी क्लस्टर ने। ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट रहेगा इसमें, अमेरिकी क्लस्टर ने इसको खरीदा है। इसमें आगे न्यूज़ क्या है, जैसे लिखा हुआ है ब्रिटेन के ब्रिस्टल में राष्ट्रपिता महात्मा गांधी के चश्मे की शुक्रवार को ऑनलाइन नीलामी हुई। महात्मा गांधी के इस चश्मे की नीलामी ईस्ट ब्रिस्टल ऑक्शंस एजेंसी की ओर से हुई, जिसे एक अमेरिकी क्लस्टर ने दो करोड़ पचपन लाख रुपए में ख़रीदा। माना जा रहा है कि महात्मा गांधी ने पहना था और बाद में एक परिवार को बतौर तोहफा दे दिया था। चश्मे की बोली 10 से पंद्रह हज़ार पाउंड तक पहुंचने की संभावना थी, लेकिन यह दो करोड़ रुपए से ज़्यादा में बिका है। क्वेश्चन नंबर दो है, हाल ही में नया चुनाव आयुक्त किसे नियुक्त किया गया है? तो देखो हाल ही में नया चुनाव आयुक्त बनाया गया है। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट रहेगा क्वेश्चन, पेपर में आएगा, वेरी वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट है। आंसर है इसका Rajiv Kumar, option number B. Question number दो का आंसर है बी, राजीव कुमार को नया चुनाव आयुक्त बनाया गया है। इससे पहले जो चुनाव आयुक्त थे उनका नाम था अशोक लवासा। जैसे इसमें लिखा हुआ है ये अशोक लवासा इससे पहले चुनाव आयुक्त थे, इन्होंने अपना रिजाइन दे दिया है, इस्तीफा दे दिया है। इस्तीफा इसलिए दिया है क्योंकि इन्हें A D B Asian Development Bank का उपाध्यक्ष नियुक्त किया गया है, इसलिए इन्होंने इस्तीफा दे दिया है और इनकी जगह पर राजीव कुमार को नया चुनाव आयुक्त बनाया गया है। देखो ये जैसे ये हैं राजीव कुमार, लिखा हुआ है इसमें राजीव कुमार बने चुनाव आयुक्त, लोकसभा चुनाव 2020 के बाद तक रहेंगे पद पर। ये राजीव कुमार हैं, आईएएस ऑफिसर हैं, इनको बनाया गया है चुनाव आयुक्त। आगे देखोगे क्वेश्चन नंबर तीन है, हाल ही में भारतीय रेलवे ने कितने centimetre high speed Vande Bharat train बनाने का टेंडर रद्द कर दिया है? तो ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट रहेगा क्वेश्चन नंबर तीन, आंसर है इसका सी, चवालीस centimetre high speed Vande Bharat train बनाने का टेंडर रद्द किया है अभी भारतीय रेलवे ने। देखते हैं इसके बारे में क्या है। जैसे लिखा हुआ है, चीन पर एक और स्ट्राइक, रेलवे ने रद्द किया चवालीस centimetre high speed Vande Bharat train बनाने का टेंडर, बोली में चीन कंपनी, चीनी कंपनी थी शामिल। ये पिक लगी हुई है, देख लोगे। आगे इसमें लिखा हुआ है, लद्दाख की गलवान घाटी में सीमा विवाद के बाद भारत की ओर से चीनी कंपनियों के खिलाफ कार्रवाई जारी है। अब भारतीय रेलवे ने 44 centimetre high speed Vande Bharat train बनाने का टेंडर रद्द कर दिया है। समझा जा रहा है कि इन ट्रेनों को बनाने के लिए भारतीय कंपनियों के साथ एक चीनी कंपनी के संयुक्त उपक्रम की ओर से बोली लगाने के कारण रेलवे ने यह फैसला लिया। रेलवे ने ट्वीट के जरिए शुक्रवार देर रात टेंडर रद्द करने की जानकारी दी है। क्वेश्चन नंबर चार है, हाल ही में किस देश में सुनहरे खोल के, देखो ये क्वेश्चन में थोड़ी सी यहाँ पर मिस्टेक है, यहाँ पर एक्चुअल में एक कछुए की खोज हुई है। तो देखो इस सुनहरे खोल के कछुए की खोज हुई है, ये खोज कहाँ पर हुई है? तो क्वेश्चन में आंसर होगा दोस्तों इसमें नेपाल, ऑप्शन नंबर डी। सुनहरे खोल का एक कछुआ मिला है और इसका आंसर है नेपाल, नेपाल में। जैसे कि मैं एक पिक्चर दिखा देता हूँ, देखो ये है सुनहरे खोल का कछुआ, नेपाल के अंदर इसको खोजा गया है। इससे रिलेटेड इंफॉर्मेशन में जैसे लिखा हुआ है, नेपाल में सुनहरे खोल के साथ जन्मे एक कछुए की खोज हुई है। इसका यह रंग बेहद दुर्लभ जेनेटिक म्यूटेशन की वजह से होता है जो उसके पिगमेंटेशन को बदल देता है। नेपाल के टॉक्सिनोलॉजी एसोसिएशन के एक अधिकारी ने कहा है कि नेपाल से इस कछुए में क्रोमेटिक ल्यूसिज्म का यह पहला और दुनिया भर का केवल पांचवा मामला है। वन्यजीव विशेषज्ञ कमल देवकोटा ने कहा है कि इस कछुए का नेपाल में धार्मिक और सांस्कृतिक महत्व है। तो काफ़ी इंपॉर्टेंट है कि ये पीले रंग का जो सुनहरे खोल वाला कछुआ है ये कहाँ पर खोजा गया है। क्वेश्चन नंबर देखोगे पाँच है, हाल ही में डिजिटल अपनाएँ अभियान शुरू किया है। तो किस बैंक ने देखोगे अभी किस बैंक ने डिजिटल अपनाएँ अभियान शुरू किया है? आंसर होगा इसका A, PNB. PNB bank ने डिजिटल अपनाएँ अभियान शुरू किया है। देखो सबसे पहले हम पीएनबी के बारे में जान लेते हैं। जैसे कि यहाँ पर लिखा हुआ है पंजाब नेशनल बैंक, पीएनबी का ये यहाँ पर है, पीएनबी न्यू लोगो पोस्ट, ये जो भी है इसमें। आगे देखो इसमें फाउंडेड कब हुआ था, स्थापना कब हुई थी इसकी, 12 अप्रैल अठारह सौ चौरानवे को हुई थी। फाउंडर कौन है इसके, दयाल सिंह मजीठिया और लाला लाजपत राय।
हेडक्वार्टर कहाँ पर है इसका? नई दिल्ली में है। इसके की पर्सन कौन है इस टाइम पर? Shri C C H S S Mallikarjun Rao. ये कौन है? एमडी और सीईओ है मल्लिकार्जुन राव। आगे इसमें इंफॉर्मेशन क्या है, जैसे लिखा हुआ है, पंजाब नेशनल बैंक द्वारा ग्राहकों के बीच डिजिटल बैंकिंग चैनलों को बढ़ावा देने के लिए डिजिटल अपनाएँ अभियान शुरू किया गया है। इस अभियान के तहत बैंक कोविड 19 के लिए पीएम केयर फंड में दान करने के लिए ग्राहकों को प्रोत्साहित करेगा। इसके तहत प्रत्येक ग्राहक द्वारा अपने रुपए डेबिट कार्ड से पीओएस और ई कॉमर्स प्लेटफॉर्म के लिए पहले वित्तीय लेन देन करने पर बैंक द्वारा पीएम केयर्स फंड में पाँच रुपये का योगदान किया जाएगा। यह अभियान बैंकिंग सेवाओं को सभी के लिए सार्वभौमिक रूप से सुलभ बनाने के लिए लाखों भारतीयों के वित्तीय और डिजिटल समावेशन के उद्देश्य से विभिन्न सरकारी योजनाओं के योगदान पर आधारित है। क्वेश्चन नंबर देखोगे नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर छः, हाल ही में formula one Spanish grand prix 2020 किसने जीती है? देखो फार्मूला वन स्पेनिश ये काफ़ी इंपॉर्टेंट रहता है, याद रखोगे। 2020 किसने जीती है? आंसर होगा इसका C, sorry B, Lewis Hamilton. Lewis Hamilton ने जीती है formula one Spanish grand prix 2020। देखो ये लुइस हैमिल्टन की मैं एक पिक्चर दिखा देता हूँ। ये हैं लुइस हैमिल्टन और ये मर्सिडीज़ के ड्राइवर हैं। किसके हैं? मर्सिडीज़ के ड्राइवर हैं। मर्सिडीज़ गाड़ी चलाते हैं जिसमें इन्होंने ये रेसिंग जीती है। आगे आते हैं क्वेश्चन नंबर सात है, हाल ही में किस राज्य ने नशा मुक्त भारत अभियान शुरू किया है? नशा मुक्त भारत अभियान शुरू किया है option number C, Jammu and Kashmir. Jammu and Kashmir राज्य ने नशा मुक्त भारत अभियान शुरू किया है। देखो सबसे पहले जम्मू कश्मीर के बारे में ये जान लेते हैं हम कि जम्मू कश्मीर के अभी उपराज्यपाल चेंज हुए हैं और अभी कौन बने हैं नए उपराज्यपाल, उनका नाम है मनोज सिन्हा। कौन बने हैं? मनोज सिन्हा बने हैं। इससे पहले कौन थे? गिरीश चंद्र मुर्मू। गिरीश चंद्र मुर्मू अब कौन बन गए हैं? सी ए जी कैग। कैग के अध्यक्ष कौन बन गए हैं? गिरीश चंद्र मुर्मू। और उनकी जगह पर मनोज सिंह, मनोज सिन्हा कौन बने हैं? जम्मू कश्मीर के उपराज्यपाल बनाए गए हैं। जम्मू कश्मीर अभी एक केंद्र शासित प्रदेश है और ये केंद्र शासित प्रदेश एक, इकतीस अक्टूबर 2019 को बना था। देख लेते हैं इस क्वेश्चन से रिलेटेड क्या है। जैसे लिखा हुआ है केंद्र शासित जम्मू कश्मीर में नशा मुक्त भारत अभियान की शुरुआत। आगे इसमें लिखा हुआ है केंद्र शासित जम्मू कश्मीर में राज्य के सामाजिक कल्याण निदेशालय ने आज सामाजिक न्याय और अधिकारिता मंत्रालय को नशा मुक्त भारत अभियान की शुरुआत की है। इसका उद्देश्य समाज में नशीली पदार्थों की लत पर लगाम लगाना है। नशा मुक्त अभियान भारत के दो सौ सत्तर, दो सौ और जम्मू कश्मीर के 10 सबसे अधिक संवेदनशील जिलों में चलाया जा रहा है। इनको भारतीय नारकोटिक्स नियंत्रण ब्यूरो ने मादक पदार्थों के लिए सबसे अधिक प्रभावित माना है। आगे आते हैं क्वेश्चन नंबर आठ है, हाल ही में किस देश की नौसेना का जहाज संग्राम गोवा पहुँचा है? तो देखो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, कौन से देश का जहाज है जिसका नाम क्या है? संग्राम। नौसेना का जहाज है और ये कहाँ पहुँचा है? गोवा। आंसर होगा इसका ए, बांग्लादेश। बांग्लादेश की नौसेना का जहाज संग्राम कहाँ पर पहुँचा है? गोवा पहुँचा है। तो देखो सबसे पहले मैं गोवा के बारे में बता दूँ आपको, गोवा के जो सीएम है उनका नाम है प्रमोद सावंत। प्रमोद सावंत कौन है? गोवा के सीएम है। एक चीज याद रखनी है आपको गोवा के बारे में कि गोवा के अब तक जो गवर्नर थे वो थे सत्यपाल मलिक, लेकिन सत्यपाल मलिक को यहाँ से हटाकर मेघालय का गवर्नर बना दिया गया है। और गोवा का जो कार्यभार है गवर्नर के रूप में वो महाराष्ट्र के जो गवर्नर हैं भगत सिंह कोश्यारी, उनको दे दिया गया है। तो अभी प्रेजेंट में जो गोवा के गवर्नर हैं वो है भगत सिंह कोश्यारी। गोवा की राजधानी पणजी है, ये भी याद रखना। बांग्लादेश के बारे में याद रखना कि बांग्लादेश की राजधानी क्या है? ढाका है। करेंसी क्या है? टका है। और बांग्लादेश की प्राइम मिनिस्टर कौन है? शेख हसीना है। और यहाँ पर प्रेसिडेंट कौन है? अब्दुल हमीद है। तो ये बांग्लादेश के बारे में पूरी इंफॉर्मेशन रखनी है। क्वेश्चन से रिलेटेड इंफॉर्मेशन ये है, ये बांग्लादेश की नौसेना के जहाज संग्राम ने गोवा का दौरा किया, जैसे कि यहाँ पर एक पिक बनी हुई है आपके लिए। आगे इसमें लिखा हुआ है Bangladesh navy ship B N S Sangram एक गाइडेड मिसाइल स्टील्थ कॉर्बेट 17 अगस्त 2020 को मुर्मू गो गाओ पोर्ट गोवा में एक पोर्ट कॉल किया गया था। यह जहाज भारत के मुख्यालय बांग्लादेश नेवल एरिया और भारत में बांग्लादेश उच्चायोग के कार्यपालक रक्षा सलाहकार के अधिकारियों द्वारा प्राप्त किया गया था। बी एन एस संग्राम को लेबनान में संयुक्त राष्ट्र अंतरिम बल के सदस्य के रूप में भाग लेने का मार्ग है। कोविड नाइन्टीन प्रोटोकॉल के मद्देनजर कोई द्विपक्षीय आयोजन नहीं, नहीं किया गया। तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, थोड़ा सा पढ़ लेना है इसको, समझ में आ जाएगी कहानी। क्वेश्चन नंबर नौ है, हाल ही में किस मंत्रालय ने हाल ही में किस मंत्रालय के द्वारा स्वास्थ्य पोर्टल लॉन्च किया गया है? ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, स्वास्थ्य पोर्टल, ठीक है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। स्वास्थ्य पोर्टल लॉन्च किया गया है ऑप्शन नंबर सी, जनजातीय मंत्रालय के द्वारा स्वास्थ्य पोर्टल लॉन्च किया गया है। देखो जनजातीय मंत्रालय के जो केंद्रीय मंत्री हैं उनका नाम है अर्जुन मुंडा। इसमें इंफॉर्मेशन क्या है वो देख लेते हैं। जैसे कि लिखा हुआ है 17 अगस्त 2020 को जनजातीय मामलों के मंत्रालय ने स्वास्थ्य नामक जनजातीय स्वास्थ्य और पोषण पोर्टल लॉन्च किया है। इसके अलावा स्वास्थ्य मंत्रालय ने स्वास्थ्य और पोषण पर आलेख ई न्यूज़ लेटर शुरू किया है। यह पोर्टल अपनी तरह का पहला है। यह भारत में जनजातीय आबादी के स्वास्थ्य और पोषण से संबंधित जानकारी प्रदान करता है। यह देश के विभिन्न हिस्सों में एकत्र किए गए अनुसंधान अध्ययनों, नवीन प्रथाओं, केस अध्ययनों और सर्वोत्तम प्रथाओं के बारे में जानकारी के एक एकीकृत स्रोत के रूप में भी कार्य करेगा। तो इंपॉर्टेंट है, थोड़ा सा देख लेना, इससे रिलेटेड क्वेश्चन भी बन सकता है। क्वेश्चन नंबर दस है, हाल ही में सेबी ने अपना कार्यकारी निदेशक किसे नियुक्त किया है? तो सेबी ने अपना कार्यकारी निदेशक नियुक्त किया है जीपी गर्ग। जीपी गर्ग को अपना कार्यकारी निदेशक बनाया है सेबी। देखो सेबी के बारे में मैं इंफॉर्मेशन दूं, सेबी की आ, देखो स्थापना कब हुई थी? 12 अप्रैल 1988 को हुई थी। इसके ज्यूरिडिक्शंस देखोगे गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के अंतर्गत अंतर्गत आता है। हेडक्वार्टर मुंबई में है। एजेंसी एग्जीक्यूटिव कौन है? अजय त्यागी, जो चेयरमैन हैं इसके। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, याद रखोगे। आ, ये हैं देखोगे जीपी गर्ग, जिनको बनाया गया है सेबी का निदे, कार्यकारी निदेशक। काफ़ी इंपॉर्टेंट है। टुडे क्वेश्चन है आज का, जिसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में हमेशा की तरह देना है। हाल ही में भारत जैविक किसानों के मामले में कौन से स्थान पर रहा है? देखो एक रिपोर्ट आई है जिसमें जैविक किसानों के लिए और जैविक खेती के लिए है, लेकिन मैंने क्वेश्चन सिर्फ जैविक किसानों वाला पूछा है, जबकि जैविक खेती का आंसर इसमें नौवां स्थान है। आपको जैविक किसानों का आंसर देना है इस क्वेश्चन में। चलो मैं लेता हूँ आपसे विदा। Tata, bye bye and take care.